आप सभी को mohit vashist का नमस्कार। आज इस वीडियो के माध्यम से हम ग्रहों के उच्च, नीच व स्वग्रही राशि होने के बारे में जानेंगे। तो सूर्य ग्रह मेष राशि में 10 अंश पर परम उच्च का होता है और तुला राशि में 10 अंश पर परम नीच का होता है। चंद्रमा वृषभ राशि में 3 अंश पर परम उच्च और वृश्चिक राशि में 3 अंश पर परम नीच। मंगल मकर राशि में 28 अंश पर परम उच्च और कर्क राशि में 18 अंश पर परम नीच। बुध कन्या राशि में 15 अंश पर परम उच्च और मीन राशि में 15 अंश पर परम नीच। गुरु कर्क राशि में 5 अंश पर उच्च का और मकर राशि में 5 अंश पर परम नीच का। शुक्र मीन राशि में 27 अंश पर परम उच्च का और शुक्र कन्या राशि में 27 अंश पर परम नीच का। शनि तुला राशि में 20 अंश पर परम उच्च और मेष राशि में 20 अंश पर परम नीच। राहु मिथुन राशि में 15 अंश पर परम उच्च और धनु राशि में 15 अंश पर परम नीच। केतु धनु राशि में 15 अंश पर परम उच्च और मिथुन राशि में 15 अंश पर परम नीच। और अब हम जानेंगे कि स्वग्रही ग्रह कौन-कौन सी राशि में होते हैं। तो सूर्य सिंह राशि में स्वग्रही, चंद्रमा कर्क राशि में, मंगल मेष और वृश्चिक राशि में, बुध मिथुन और कन्या राशि में, गुरु धनु और मीन राशि में, शुक्र वृषभ और तुला राशि में, शनि मकर और कुंभ राशि में। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।